हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक ऐसी लड़की की कहानी देखेंगे, जो दुनिया के सबसे अनलगी लड़की है, लेकिन फिर उसका सामना एक मैजिकल कैट से होता है, और इससे उसकी लाइफ पूरी तरहा बदल जाती है, तो चलिए देखते हैं उसकी अमेजिंग स्टोरी को तो मूवी की शुरू में हम सैम को देखते हैं, जो अपनी फ्रेंड हेजल के साथ वीडियोज बना रही है, और पता चलता है कि वो दोनों यहाँ एक और्फिनेज में रहती हैं, तब ही अचानक उनका सारा सेटप तूट जाता है, और हेजल कहती है कि तुम्हारी किसमत तो सच में बहुत खराब है, और हमें तुम्हारे लिए गुड़ लग डूनना होगा, फिर वो अपने एक अठे की ओवे कुछ लखी आइटम्स उसे दिखाती है, और बताती है कि अब मुझे बस एक लखी कोईन की जरूरत है, और फिर कोई नो कोई मुझे अड़ोग जरूर क है, हेजल ये सुनकर उदास हो जाती है, क्योंकि बड़ी हो जाने के कारण सैम को अनाथ हले छोड़ कर जाना होगा, सैम वर्डन से रिक्वेस्ट करती है कि मैं हेजल के अडॉक्ट होने तक यही रुखना चाहती हूं, लेकिन वर्डन कहती है कि अब तुम 18 साल की हो चुकी है, फिर वो हेजल से प्रॉमिस करती है कि फ्राइड़ को मैं तुमसे मिलने जरूर आउंगी और होफफुली मेरे पास तुमारा लखी कोईन भी होगा, बाहर एव उसे उसका समान देती है, जिसमें उस वक्ट की पिक्चर है, जब पहली बार किसी ने उसे अडॉप्ट किय था, लेकिन अनलगी होने के कारण वो जादा दिन उनके साथ नहीं रह पाई, और तब से काफी सारी फैमिलिस उसे रिजेट कर चुकी है, इव उससे आगे के प्लैन के बारे में पूछती है, और सैम बताती है कि उसने एक स्टोर में अपने लिए जोब ढून ली है, और कल सुबा उसे जोइन करना है, आगे सैम अपने अपार्टमेंट की चावी को भी गटर में गिरा देती है, और रिव एक नई चावी देकर बोलती है कि जल्दी ही तुम्हारा लग चेंज हो जाएगा, सुबा भी हम उसके बैड लग के कुछ जलकियां देखते हैं, जहां वो क कि सैम ने तो स्टोर में तबाही मचा दी है, तंग आकर वो सैम को बाहर ले आता है, और कहता है कि शोपिंग कार्ट संभालने में तो कोई प्रोब्लम नहीं हो सकती, अगले दिन सैम हेजल से मिलने जाती है, जहां वार्डन से पता चलता है कि हेजल की फोस्टर फैमली ने अपना प्लैंट कैंसिल कर दिया है, लेकिन साथ ही वो ये भी बताती है कि संडे को एक नई फैमली आने वाली है, फिर सैम हेजल से मिलती है, जो एटोप ना होने के कारण बहुत दुखी है, और सैम उसे यकीन दिलाती है कि जल्दी उसे एक अच्छी सी फैमली मिल जाएग लेकिन हेजल को लगता है कि उसका गुडला कहीं रुका हुआ है, और वो सैम से उस लगी को इनको जल्दी से डूनने को कहती है, आगे हम सैम को एक सैंडविच खाते वे देखते हैं, और तभी एक ब्लैक कैट कहीं से आकर उसके पास बैठ जाती है, सैम भूका समझकर कर भाग जाती है, और सैम देखती है कि नीचे जमीन पर एक कोईन पड़ा हुआ है, और वो उसे उठा कर अपनी पोकेट में रख लेती है, सुबा आख खुलने पर वो देखती है कि आज उसके सारे काम अच्छे से हो रहे हैं, जैसे होमवक अपलोड होना, मैचिंग सोक्स मिलना और यहां तक कि उसका शावर भी काम कर रहा है, तब ही उसकी पोकेट से वो कोईन निकल कर गिरता है, जिस पर अजीब से डिजाइन बने हुए हैं, और उसे लगता है कि शायद ये कोई लखी कोईन है, वो उसकोईन को टेस्ट करके देखती है, और उसे कनफर्म हो ज लखीन नहीं होता कि एक ही दिन में वो इतनी एफिशेंट कैसे बन गई, लेकिन किस्मत को शायद कुछ औरी मनजूर था, क्योंकि सैम गलती से उस कोईन को एक टोईलेट में गिरा देती है, और उसे निकानने के चकर में वो फलश हो जाता है, शाम को सैम उसी ब्लैक कैट स मिलती है, और उसे बताती है कि कैसे कल उसे यहां से एक लखी कोईन मिला था, लेकिन उसने गलती से उसे फलश कर दिया, ये सुनकर वो कैट चौंक जाती है, और कहती है कि ये आखिर तुमने क्या कर दिया, सैम भी उसे बोलता देखकर बहुत हैरान होती है, और तब ही वो उससे डर कर भाग रही है वो भी उसका पीछा करती है लेकिन बहुत कोशिश करने पर भी cat उसके हाथ नहीं आती और इससे Sam उदास हो जाती है तब ही उसे कुछ हावास सुनाई देती है और वो देखती है कि पीछे गली में वो cat बैठी हुई है जो एक पोटल खोल कर उसमें कूच जाती है Sam को ये सब थोड़ा अजीब लगता है लेकिन कोईन लेने के चकर में वो भी उसके पीछे उस पोटल में चली जाती है और वो उसे एक दूसरी दुनिया में ले आता है cat उसे वहाँ देखकर डर जाती है और कहती है कि एक इनसान को यहाँ नहीं आना चाहिए था Sam कहती है कि अगर ऐसा है तो मैं यहाँ से चली जाओंगी लेकिन उसके बदले मुझे एक लखी कोईन चाहिए तब cat उसे बताती है कि तुम इस वक वुडलक सिटी में हो और अगर किसी ने तुमें देख लिया तो मेरे लिए प्रॉबलम खड़ी हो जाएगी तब ही कुछ हावाज सुनकर वो Sam को छुपने को कहता है और वो देखती है कि तो लेपरिकॉन्स वहाँ उसे मिलने आये है पता चलता है कि इस cat का नाम बोब है और जो कोईन Sam ने गुमाया था वो ये कैर्स अपने ट्रेवल के लिए यूज करती है और बिना इसके बोब सीटी के अंदर नहीं जा सकता सैम को ये भी पता चलता है कि सीटी के अंदर एक कोईन डिपो है जहां से ये सारे कोईन से इशू किये जाते हैं और वो बोब से कहती है कि क्यों नहां अंदर जाकर एक और कोईन ले आए जिससे हेजल के साथ साथ तुमारी भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी बोब भी कुछ सोच कर उसकी बात मान जाता है और सैम कहती है कि फिलाल अंदर जाने के लिए तुम मेरे बटन का यूज कर सकते हो आगे उनका सामना एक कैप्टन नाम के लेपरिकोन से होता है जो यहां की सिक्योर्टी हैट है लेकिन उस बटन की मदद से बोब और सैम उससे बच निकलते हैं फिर बोब उसे लेपरिकोन की लोकल रूम में ले आता है और बताता है कि ये मेरे दोस जैरी का लोकर है जिसकी जौब इस बच कोईन डिको में है सैम वो कपड़े पहन कर एक लेपरिकोन बन जाती है और बोब सबको बताता है कि ये लेपरिया नाम के एक मैजिकल कंट्री से आई है जहांकि लैपरिकोंस बहुत बड़े होते हैं आगे वो जेरी से मिलने उस Coin Depot में आते हैं जो Sam की साइस को देख कर बहुत इंप्रेस होता है और तब वोब उसे कहता है कि Sam Coin Depot का एक टूर करना चाहती है जेरी इसके लिए तयार हो जाता है और बताता है कि आज हम coins को polish करने वाले हैं और तुम भी इसमें हमारी मदद कर सकती हो Sam वहाँ उन coins को चुराने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि एक sucking machine उन्हें खीच कर ऊपर ले जाती है और तब ही उसके हाथ में अपना खुद का button आ जाता है जल्दी ही Sam के bad luck से वहाँ गडबड हो जाती है और वो button भी उससे छूट कर उस machine में चला जाता है Lepticon's building को खाली करा लेते हैं और भोब Sam को बताता है कि अब captain को button के बारे में पता चल जाएगा और हमें coin को भूल कर यहाँ से निकल जाना चाहिए तब ही उनसे मिलने Jerry वहाँ आता है और Sam उसे सारी सच्चाई बता देती है कि कैसे वो यहाँ coin चुराने आये थे Jerry यह सुनकर घबरा जाता है और कहता है कि captain इसके लिए दुमें bad luck city में बेज देगी जो good luck city के ठीक नीचे बनी हुई है फिर वो उन्हें एक bunny drone के बारे में बताता है जो किसी भी खोएवे coin को ढूंड सकता है लेकिन उसे चलाने के लिए luck crystal की जरूरत पड़ेगी फिर वो सब उस luck crystal को लेने जाते हैं जिसे बनाने वाले कुछ pick for man है और Sam वहाँ एक बड़े से dragon को देखती है जेरी बताता है कि ये good luck city की mayor babe है और इसके पास ऐसी powers है जिससे ये bad luck को कहीं से भी smell कर सकती है आगे हम उन्हें पिक्स को वो crystal बनाते वे देखते हैं और वो उसमें से एक को चुरा लेते हैं फिर जेरी उने control room में जाने को कहता है और खुद उस bunny drone को activate करने जाता है इतर बोब Sam को randomizer machine दिखाता है जिस पर good luck और bad luck के दो stones लगे हुए हैं जो good luck और bad luck के crystals को अपने और खीचते हैं और फिर supply lines के थ्रूनें दुनिया भर में पहुंचाते हैं आगे हम उने उस drone को activate करते वे देखते हैं जो portal से निकल कर city के sewer plant में जा पहुंचता है और वहाँ उस coin को ढून लेता है तब ही वो screen पर captain को देखते हैं जिसे button की सच्चाई का पता चल जाता है और वो कहती है कि जल्दी ही मैं उस store को ढून निकालूंगी इधर drone पैनी लेकर वापस आ जाता है लेकिन इससे पहले कि Jerry उसे पकड़ पाए vacuum उसे खीच कर bad luck city में ले जाता है तब Jerry उन्हें बताता है कि drone पहले sorting facility में जाएगा जो bad luck और good luck city के बीच में बनी हुई है और Sam और बोबू से लेने चले जाते हैं लेकिन Sam से button दबाने में गलती हो जाती है और इससे वो सीधा नीचे bad luck city में आ जाते हैं जिसकी gravity good luck city से बिलकुल अलग है वहाँ एक accident से वो दोनों अलग हो जाते हैं और बोब सेम को sorting facility में आने का रास्ता बताता है जो tower number 13 से होकर निकलेगा और खहता है कि मैं वहाँ तुमारा इंतिजार करूंगा सेम देखती है यहाँ तो हर तरफ monster भरे हुए हैं और उनसे बचते हुए वो एक room में छुप जाती है जहाँ एक box में कुछ good luck crystals रखे हुए हैं वहाँ से निकल कर वो bad luck city में आती है और थोड़ी problem का सामना करने के बाद finally उस tower 13 तक पहुच जाती है यहाँ उसे बोब का बता है जो nature wise बहुत friendly है और उसका काम है अपनी machine से bad luck को randomizer में भेजना यहाँ यह भी पता चलता है कि Jeff babe का पुराना प्रेमी है लेकिन अब वो दोनों एक दूसरे से कभी नहीं मिलते क्योंकि babe को bad luck बिल्कुल पसंद नहीं है फिर Jeff उन्हें उनका drone वापस करता है लेकिन बताता है कि कोईन को तो मैंने कोईन डिपो में भेज दिया है ताकि उसकी अच्छे से सफाई हो सके बोग को लगता है कि अब उन्हें कैप्टन से कोई नहीं बचा सकता और तब सैम उसे अपना idea बताती है कि वो bad luck crystal लेकर babe से मिलने जाएगी और हो सकता है कि वो मदद करने के बेब भी सनोखी लेपरिकोन को देखकर बहुत इंप्रेस होती है लेकिन देखती है कि उसके पैर में तो एक bad luck crystal चिपका हुआ है जिसका असर काफी दिन तक रहता है सैम भी unlucky होने की acting करती है और जैसा कि उसने सोचा था बेब उसे अपना एक lucky coin देती है और कहती है कि ये तुम्हारे bad luck को खत्म कर देगा सैम उसे लेकर वापस bob के पास आती है लेकिन देखती है कि कैप्टन ने उसे पकड़ लिया है और वो उसे bad luck city में transfer करने वाली है सैम तुरण जाकर उसे रोक लेती है और वो coin देकर कहती है कि bob ने गलती से इसे गिरा दिया था कैप्टन को bob को छोड़ना पड़ता है और bob सैम से पूछता है कि ये coin तो तुम हैजल को देना चाहती थी तब सैम कहती है कि तुम्हें फसाकर मैं हैजल की मदद नहीं करना चाहती और वैसे भी मेरे पास एक ऐसा plan है जिसमें हमें coin की जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर वो bob को लेकर जैफ की bad luck machine के पास आती है और कहती है कि अगर मैं इसे ही बंद कर दूँ तो दुनिया में bad luck जाना बंद हो जाएगा और हमारी सारी problems भी solve हो जाएगी जैफ से चुपते वे वो उसकी machine को बंद कर देते हैं और देखते हैं कि दुनिया में अबस good luck ही जा रहा है फिर वादे के मुताबिक सैम वहां से वापस जाने लगती है लेकिन पता चलता है कि वैक्यूम से bad luck leak हो रहा है इदर जैफ भी अपनी machine को देख लेता है और भाग कर उसे start करने जाता है बोब और सैम उस randomizer को चेक करने आते हैं और तब ही एक तेज़ प्रेशर के साथ bad luck पूरे good luck सिटी में फैल जाता है इससे वहाँ के सारी facilities नश्ट हो जाती है और supply line से सिरफ bad luck दुनिया में जाने लगता है इसका असर Hazel की किस्मत पर भी पड़ता है और वो देखते हैं कि उसकी foster family आज भी नहीं आई बेप इस situation को चेक करने आती है और देखती है कि randomizer के दोनों stone नश्ट हो गए है और इससे लग की supply line पूरी तरह से बंद हो गई है यहाँ बेप को सैम की सचाई का भी पता चलता है और वो कहती है कि देखो तुमारी गलती ने क्या कर दिया और अब दुनिया में good luck और bad luck नाम की कोई चीज नहीं है कैप्टेन और जैरी भी बोब से बहुत disappoint होते हैं और वो सैम से कह कहता है कि यह सब मेरी ही गलती है और मुझे तुम्हें पहले ही वापस भेज देना चाहिए था सैम इसे ठीक करने का तरीका पूछती है लेकिन बोब कहता है कि बिना स्टोन के randomizer चालू नहीं हो सकता और स्टोन्स बनाने के लिए हमें crystal की जरूरत पड़ेगी यह सुनकर सै रूटी में कुछ good luck crystal देखे थे और वो उसे लेने वापस नीचे जाते हैं सैम उन्हें उस room तक लेकर आती है और पता चलता है कि यह तो एक monster बार है जिसका मालिक रूटी नाम की giant root है और वो और बोब एक दूसरे को पहले से जानते हैं सैम रूटी को उपर हुई problem के बार में बताती है और कहती है कि हम यहां कुछ good luck crystals लेने आये हैं तब रूटी उन्हें एक जार दिखाता है जिसे good luck के लिए उसने अपने game machine में लगाया हुआ था और कहता है कि इसे तुम अपने साथ ले जा सकते हो और जैसे ही randomizer ठीक हो जाएगा मैं इने फिर से ही कठा कर अब वो उसे वो जार दिखाते हैं जैफ बेब से कहता है कि तुम्हारी आगी इन crystals को stone में बदल सकती है और बेब भी ऐसा करने में बिल्कुल देर नहीं करती जल्द ही वो crystals stone में बदल जाते हैं लेकिन पता चलता है कि बेब ने good luck के दो crystals बनाए हैं सैम उसे इसका कारण प करती है कि मैं उसे ऐसा नहीं करने दूंगी वो बैड लग सिटी की उल्टी gravity का फायता उठाती है और बेब से पहले machine के दूसरे hole तक पहुँच जाती है वो कहती है कि दुनिया को good luck के साथ साथ bad luck की भी जरूरत है और ये दोनों मिलकर ही इस balance को बना सकते हैं लेकिन बेब का मानना है कि bad luck हमेशा चीजों को बिगानने का काम करता है और good luck सिटी का ये हाल भी उसी की वज़ा से हुआ है तब सैम उसे बताती है कि यहाँ जो कुछ हुआ वो सब मेरी गलती है और bad luck monsters तो असल में तुमारी मदद करने आए हैं फिर वो बेब को जैफ की याद दिलाती है कि कैसे वो हमेशा से उसे बहुत प्यार करता है और बेब भी उसकी बास समझ जाती है आगे वो bad luck stone को उसकी जगा पर लगाते हैं और इससे randomizer फिर से activate हो जाता है उसकी power जल्दी ही luck के balance को restore कर देती है और वहाँ सब कुछ पहले जैसा हो जाता है supply lines भी फिर से शुरू हो जाती है और सैम देखती है कि हेजल को भी finally एक family ने adopt कर लिया है आगे वो सब बेब के साथ उस monster बार में आते हैं और रूटी को वो good luck stone gift करते हैं बेब भी उनसे अपनी सारी दुश्मनी बुला देती है और हम लोग मिल कर उने party करते वे देखते हैं कैप्टेन बॉप से वा हाथ का है जहां सैम ने अपने bad luck को accept कर लिया है और फिर वो bob को लेकर हेजल से मिलने जाती है एंड सीन में हम उन तीनों को मस्ती करते वे देखते हैं और इसी के साथ हमारी ये movie खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इन movie पसंद आयो तो प्लीज हमें like and subscribe करना ना थैंक यू